बिहार के सीतामढ़ी से खबर आती है कि चार पैक्स अध्यक्षों ने मिलकर एक करोड़ पचास लाख रुपए के धान का गबन कर लिया है। एक करोड़ पचास लाख रुपए का धान उन्होंने जो खरीदा है उसको अपने पास रख लिया है। इसका हिसाब किताब उन्होंने सरकार को दिया ही नहीं है। और अब क्या हुआ है, तो अब जिला के अधिकारी ने उन चार पैक्स अध्यक्षों और उन चार पैक्स अध्यक्षों के चार अलग-अलग जो प्रबंधक हैं उन पर मुकदमा दर्ज कर दिया है। अब आगे आपको यही बताएंगे कि पैक्स अध्यक्ष जब कोई आदमी बनता है तो कैसे वह धान खरीदता है और धान खरीदारी होती है सरकार के बताए गए रेट पर, लेकिन यहां पर करोड़ों करोड़ों रुपए का गबन हो जाता है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले पैक्स अध्यक्ष के काम को आप समझिए। अब पैक्स अध्यक्षों को सरकार कहती है, बिहार सरकार, कि आप लोग गांव में किसान जो है उनका धान खरीदिए। अब धान कितना रुपया किलो खरीदा जाएगा, तो इसके लिए बिहार सरकार पैक्स अध्यक्षों को निर्देश देती है, आदेश देती है, उसका रेट तय करती है। लेकिन कई बार आरोप लगता है कि सरकार चाहे जो रेट तय करे, पैक्स अध्यक्ष जो होते हैं वो उससे कम दाम देते हैं और लोगों के पास मजबूरी होती है कि वो अपना धान वहां पर बेचें। अब एक और बात, जो पैक्स अध्यक्ष होते हैं उन पैक्स अध्यक्षों को जो सहकारिता बैंक होते हैं उन बैंकों के तरफ से कर्ज दिया जाता है कि वो उस पैसे से धान खरीदेंगे और उस धान का चावल तैयार करवाकर फिर से जब बेच देंगे, और बेच किसको देंगे, मतलब कि वो जो एसएफसी का गोदाम होता है उस एसएफसी को सौंप देंगे, तब उस चावल का जो जो ऋण दिया गया होता है उस वक्त पर उस पैसे को लौटा देंगे। और यह पूरा का पूरा प्रोसेस ऐसा ही चलता है। अब चार पैक्स अध्यक्षों ने क्या किया, तो चार पैक्स अध्यक्ष बताया जाता है, परसंडी पैक्स अध्यक्ष अरुण राय, जगदर पैक्स अध्यक्ष नजमा खातून, बेतहा पैक्स अध्यक्ष शादिया रहमान और इसके बाद परसा पैक्स अध्यक्ष सरफराज सिद्दीकी। इन चार लोगों ने कर्ज लिया सहकारिता बैंकों से। कर्ज लेने के बाद धान खरीदा और धान खरीदकर चावल उपलब्ध कराया ही नहीं। इसके बाद नोटिस जारी हुआ। जो अधिकारी हैं, सरकार है, प्रशासन है, वो कहती रही कि सहकारिता बैंक को सबसे पहले तो पैसा वापस करिए।
जो चावल आपने तैयार कराया है धान का, वो चावल मुहैया कराइए। लेकिन पैक्स अध्यक्षों ने ऐसा कुछ भी नहीं किया और इसके बाद डेढ़ करोड़ के धान के गबन का आरोप लगाते हुए चार मैनेजर और चार पैक्स अध्यक्षों पर एफआईआर दर्ज कर दिया गया, मामला दर्ज कराया गया, मुकदमा कराया गया प्रशासन की तरफ से, क्योंकि उन्होंने डेढ़ करोड़ रुपए का धान का गबन कर लिया है। और हमने आपको बताया कि ये धान कैसे खरीदा जाता है और कैसे इसी बीच सारी की सारी धांधली होती है। जो आरोप लगा है सबसे ज्यादा रुपया हड़पने का या सबसे ज्यादा रुपए के मूल्य का धान हड़पने का आरोप लगा है परसा के पैक्स अध्यक्ष सरफराज सिद्दीकी पर, जिनके ऊपर तिरपन लाख तिरपन हजार रुपए से ज्यादा का आरोप लगा है कि इतने का धान इन्होंने गबन कर लिया। दूसरे नंबर पर आते हैं परसंडी पैक्स के अरुण राय, उनके ऊपर छियालीस लाख इकसठ हजार रुपयों के मूल्य के बराबर का धान के गबन का आरोप है। अब आगे देखते रहिए कि पैक्स अध्यक्ष और मैनेजर पर और क्या कार्रवाई होती है, लेकिन फिलहाल पूरे बिहार की बात की जाए तो पैक्स अध्यक्षों पर यह आरोप लगता रहता है कि सरकार चाहे जो भी दिशा निर्देश दे, लेकिन धान की खरीदारी को लेकर वो अपनी मनमर्जी करते हैं। ऐसा ही धांधली, ऐसा ही घोटाला होता है। हमने खबर आप तक पहुंचा दी है, आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आपके यहाँ के पैक्स पैक्स अध्यक्ष का बर्ताव कैसा है, काम कैसा है, उसके बारे में भी लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।